Hello everyone, welcome to the study concept. Current affairs की सीरीज में आपका फिर से स्वागत है और ये सोलहवां वीडियो जो कि मैं आपके सामने लेके आया हूँ और इसमें वो सारे इंपॉर्टेंट दस क्वेश्चंस लेके आया हूँ जो कि आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उन सभी एग्जाम्स के लिए, M P P S C, U P S C, S S C, C G L और अन्य सिविल सर्विसेज जो कि आप जिनमें पार्टिसिपेट करते हैं। तो वो सभी स्टूडेंट्स जो कि करंट अफेयर्स की तैयारी कर रहे हैं मेरे चैनल के साथ में कनेक्ट हो जाएं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ऑल नोटिफिकेशन के साथ में, जिससे कि आप वो सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करंट अफेयर्स के मेरे साथ में कनेक्ट, अ, तैयार कर पाएंगे, स्टडी कर पाएंगे। और इसी के साथ साथ ये दस क्वेश्चंस जो आपके सामने लेके आया हूँ, अगर आपको ये क्वेश्चंस अच्छे लगते हैं तो आप मेरे इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। तो चलिए शुरू करता हूँ ये अगला वीडियो जो कि सोलहवां वीडियो है, तो इसको आप अंत तक जरूर देखिएगा और वीडियो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ इंडिया के लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म Unacademy के बारे में, जिसमें कि आप सब्सक्राइब करेंगे तो आपको सीधा टेन परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा। मेरा रेफरल कोड लगाएं और प्लस की यूजर्स बन के आप कंप्लीट प्रिपरेशन कर पाएंगे। अभी बहुत ही अच्छा यहाँ पर स्पेशल प्राइस वीक चल रहा है Unacademy पर, जिसमें कि आपको फिफ्टीन परसेंट स्पेशल डिस्काउंट और ten percent referral code discount मिल रहा है, जो कि चौबीस महीने के सब्सक्रिप्शन पर मिलेगा, जो कि पच्चीस तारीख से लेकर तीस तारीख तक के नवंबर तक ये वैलिड है। जो कि अभी हाल में जो प्राइस था वो सोलह हज़ार था, डाउन करके तेरह हज़ार छः सौ हुआ, तेरह फिफ्टीन परसेंट का ड्रॉप। और रेफरल कोड लगाएंगे तो आपको सीधा जो कोर्स पड़ेगा वो बारह हज़ार दो सौ चालीस रुपये में पड़ेगा, जो कि फाइनल प्राइस है। तो ये मौका आपको हाथ से नहीं जाने देना चाहिए, जिसमें कि आपको सीधा ट्वेंटी फाइव परसेंट का डिस्काउंट मिल रहा है, जो कि वैलिड है थर्टीथ नवंबर तक ये ऑफर चल रहा है। तो तुरंत ही आप Unacademy के इस स्पेशल प्राइस का फ़ायदा उठाएं और सब्सक्राइब करें चौबीस महीने का प्लान। Unacademy में फ्री में आपको लिमिटेड सिलेबस मिलता है, वहीं प्लस में आपको complete syllabus, unlimited mock test, PDF notes, dedicated doubt clearing session, MPPSC prelims और मेंस की पूरी प्रिपरेशन और दो हज़ार से अधिक क्वेश्चंस यहाँ पे आपको कवर किए जाते हैं। Unacademy में पढ़ने के फायदे क्या हैं यहाँ पर ये समझ लेते हैं। Learn from the favourite teacher, structure learning होती है डिफरेंट बैच को डिफरेंट एग्जाम्स के लिए, dedicated doubt clearing sessions live class में, इंटरेक्शन पोल कमेंट्स क्विज के द्वारा एक ही सब्सक्रिप्शन में अनलिमिटेड एक्सेस, सभी एडुकेटर्स का सिंगल कैटेगरी में वीडियो डाउनलोड कर सकते हैं और पीडीएफ भी यहाँ पर डाउनलोड कर सकते हैं। Unacademy पे स्कॉलरशिप असेसमेंट टेस्ट जो कि mppsc प्रीलिम्स की फ्री मॉक टेस्ट होती है, जो कि हर संडे मिलता है सुबह दस बजे और रात में आठ बजे, जिसमें कि फिफ्टी परसेंट और ट्वेंटी फाइव परसेंट की स्कॉलरशिप आपको दी जाती है। Unacademy पर गुरु मार्गदर्शन subject wise free MPPSC mock test series जो चल रही है, जो कि चौबीस तारीख, छब्बीस तारीख और उनतीस नवंबर को ये कंडक्ट की जा रही है, जिसमें कि कंप्लीट mppsc प्रीलिम्स का मॉक टेस्ट सीरीज चल रही है, जिसमें कि first rank, third rank, second rank और थर्ड रैंक को यहाँ पर अमेजन के गिफ्ट कार्ड यहाँ पर प्रोवाइड किए जाएंगे। तो इसमें ज्वाइन करके आप इस, इस सीरीज से ये प्राइजेज जीत सकते हैं।
Unacademy पर daily T twenty test series जो कि हर रोज़ आठ बजे आपको और इसका एनालिसिस साढ़े आठ बजे मिलता है, जो कि ट्वेंटी करंट अफेयर्स का ट्वेंटी मिनट्स का यहाँ पर एनालिसिस होता है, जिसमें कि फर्स्ट टेन रैंक होल्डर को ट्वेंटी फाइव परसेंट की स्कॉलरशिप और सेकेंड दो साल की सब्सक्रिप्शन पर यहाँ पर ये स्कॉलरशिप मिली जाएगी। एमपीजी के ब्रह्मास्त्र का फ्री रिवीजन टेस्ट वीकली चलता है यहाँ पर हर थर्सडे। मध्य प्रदेश सब इंस्पेक्टर का फुल लेंथ कोर्स जो कि फ्री मॉक टेस्ट सीरीज है, जो कि हर रोज़ सुबह इवनिंग में सात बजे आपको मिलता है। मध्य प्रदेश हाई कोर्ट का ये स्टेनोग्राफर का प्लस का कोर्स अभी स्टार्ट होने हुआ है, जो कि आज ही ट्वेंटी सिक्स नवंबर से स्टार्ट हो चुका है। ग्रेड टू और थ्री और असिस्टेंट ग्रेड थ्री के बैच कोर्स है, तो इसमें आपको प्लस में सब्सक्रिप्शन लेना है और उसमें आप एक्सेस कर पाएंगे। रेफरल कोड लगाकर आप टेन परसेंट का डिस्काउंट यहाँ पर आपको मिलते मिलेगा, जो कि है HARDYALKUSHWAHA। एट मंथ का फाउंडेशन बैच कोर्स थर्टी नवंबर से इंग्लिश मीडियम का स्टार्ट हो रहा है यहाँ पर mppsc प्रीलिम्स और मेंस के लिए। अगला बैच कोर्स एट मंथ का फाउंडेशन बोर्ड बैच कोर्स जो कि mppsc प्रीलिम्स और मेंस की तैयारी के लिए, आंसर राइटिंग के लिए, जो कि फर्स्ट दिसंबर से स्टार्ट हो रहा है हिंदी मीडियम के स्टूडेंट के लिए। अगला बैच मध्य प्रदेश हाई कोर्ट का एक और स्टार्ट हो रहा है स्टेनोग्राफर ग्रेड टू थ्री और असिस्टेंट ग्रेड थ्री बैच का, जो कि सिक्स दिसंबर से स्टार्ट हो रहा है। जो जो मध्य प्रदेश हाई कोर्ट की प्रिपरेशन कर रहे हैं वो सभी विद्यार्थी इसको ज्वाइन होकर आप प्रिपरेशन कर सकते हैं। नवंबर के सारे बैचों का आपको एक्सेस मिलेगा अगर आप प्लस के यूजर्स बनते हैं तो, और दिसंबर के सारे बैचेस का आपको एक्सेस मिलेगा जो कि दिसंबर में स्टार्ट किए जाएंगे। Unacademy पे सब्सक्रिप्शन डिफरेंट प्लान के होते हैं यहाँ पर, जो कि हैं चौबीस महीने, बारह महीने, छः महीने, तीन महीने। तो आपको किसी भी एक प्लान को चूज करते हुए रेफरल कोड लगाना है HARDYALKUSHWAHA, टेन परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा और प्लस के यूजर्स आप बनेंगे। तो अभी सब्सक्राइब करें mppsc व्यापम्स के एग्जाम्स के लिए और क्रैक करने के लिए तैयार हो जाएं। मेरा रेफरल कोड लगाना ना भूलेगा, जिससे कि आपको सीधे टेन परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा और प्लस के यूजर्स बन के आप कंप्लीट प्रिपरेशन कर पाएंगे। So let's crack it. चलिए पहला क्वेश्चन आ गया आपका करंट अफेयर्स का। विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ ने 6 अक्टूबर 2021 को दुनिया की पहली किस वैक्सीन के बच्चों पर व्यापक इस्तेमाल करने के लिए सिफारिश की है? मलेरिया, डेंगू, टाइफाइड या फिर टीबी? तो इसका जो सही विकल्प है वो है मलेरिया। मलेरिया जो रोग है उसके लिए डब्ल्यू एच ओ ने दुनिया के ये पहला मलेरिया वैक्सीन है जो कि बच्चे पर व्यापक रूप से इस्तेमाल करने की अभी हाल ही में सिफारिश की है। डब्ल्यू एच ओ ने इसे विज्ञान इसे विज्ञान और बच्चों के स्वास्थ्य एवं मलेरिया नियंत्रण के लिए एक बड़ी उपलब्धि करार किया है। और ये वैक्सीन मच्छर जनित जो बीमारी है उसके खिलाफ विश्व का एक पहला टीका है। और मलेरिया से वर्ष भर में दुनिया भर में लगभग चार लाख लोगों की मौत हर वर्ष होती है। अगला क्वेश्चन आ गया आपके सामने।
विश्व कपास दिवस, वर्ल्ड कॉटन डे निम्नलिखित में से किस दिन मनाया जाता है? 10 जनवरी, 7 अक्टूबर, 12 मार्च या फिर 15 अगस्त। तो इसका जो सही विकल्प है वो है 7 अक्टूबर। हर वर्ष ये मनाया जाता है, जिसको बोलते हैं विश्व कपास दिवस या फिर इंग्लिश में वर्ल्ड कॉटन डे के रूप में। और इस दिवस को संयुक्त राष्ट्र खा विश्व खाद्य संगठन और संयुक्त राष्ट्र व्यापार व विकास सम्मेलन व अंतर्राष्ट्रीय एवं व्यापार केंद्र की अंतर्राष्ट्रीय विकास सलाहकार समिति के द्वारा इसको मनाया जाता है। और ये विश्व कपास दिवस का आयोजन पहली बार 2019 में किया गया था। अगला क्वेश्चन थर्ड, जिम कार्बेट का नाम बदलकर निम्न में से क्या कर दिया गया है? Sandal Peak National Park, Namdapha National Park, Nameri National Park या फिर रामगंगा नेशनल पार्क। तो इसका जो सही विकल्प है वो डी विकल्प बिल्कुल सही है। अभी हाल ही में इसका नाम परिवर्तित किया, जो कि इंडिया का सबसे पहला नेशनल पार्क है, उसका नाम बदलकर रामगंगा नेशनल पार्क रख दिया। और ये कहाँ पर है? ये उत्तराखंड में है, उत्तराखंड में स्थित है ये जिम कार Jim Corbett National Park. और इस पार्क की शुरुआत 1936 में की गई थी और उस समय इसका नाम जो था वो था हेली नेशनल पार्क। ध्यान रखिएगा, हेली के नाम से था ये, हेली नेशनल पार्क के नाम पर रखा गया था। और ये संयुक्त राष्ट्र के जो गवर्नर हैं मैल्कम हेली, उनके नाम पर इसको रखा गया था। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर चार, आईपीएल के एक सत्र में सबसे ज्यादा 29 विकेट लेने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी निम्न में से कौन बन गए हैं? हर्षल पटेल, रविंद्र जडेजा, केदार जाधव या फिर हरभजन सिंह। तो इसका जो सही विकल्प है वो है हर्षल पटेल, जो हाल ही में अभी 6 अक्टूबर को अबू धाबी में जो जे शेख जायद स्टेडियम में खेले गए जो मैच था आईपीएल का, उसमें हर्षल पटेल ने शानदार गेंदबाजी कर कर सनराइजर हैदराबाद के खिलाफ ये 3 विकेट लिए और इसी के साथ में एक सत्र में सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले ये खिलाड़ी बने, जिसका नाम है हर्षल पटेल, जो कि 29 विकेट अभी हाल ही में इन्होंने लिए। अगला क्वेश्चन नंबर 5, निम्न में से किस राज्य में रायगढ़ जिले के अलीबाग में मशहूर सफेद प्याज को भौगोलिक संकेत, जिसको जीआई टैग बोलते हैं, वो दिया गया है? बिहार, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र या फिर झारखंड। तो इसका जो सही विकल्प है वो है महाराष्ट्र। महाराष्ट्र राज्य का ये जिला है रायगढ़, उसके अलीबाग का ये मशहूर सफ़ेद प्याज है, जिसको हाल ही में अभी जीआई टैग जिसको बोलते हैं भौगोलिक संकेत, जिससे कि उस पर्टिकुलर एरिया में उत्पाद में लाभ देने के लिए जीआई टैग दिया जाता है और व्यापक बाजार में एक वैल्यूएबल जो इंडेक्स होता है उसको कहते हैं जीआई इंडेक्स, जो कि प्रोडक्ट के लिए दिया जाता है।
अगला क्वेश्चन नंबर सिक्स, केंद्र सरकार ने हाल ही में अगले पाँच वर्षों में कुल 4,445 करोड़ रुपए के परिव्यय के साथ में कितने mega integrated textile region and apparel PM Mitra park स्थापित करने की मंजूरी दी है? दस, बारह, पंद्रह या फिर सात? तो इसका जो सही विकल्प है वो डी ऑप्शन सही होगा, यानी कि सात पार्क यहाँ पर जिसका नाम है mega integrated textile textile region and apparel park, जो कि पीएम मित्र के नाम से स्थापित किए जाएंगे और इसमें लगभग चार हजार चार सौ पैंतालीस करोड़ रुपए का परिव्यय करने की इसमें मंजूरी दी गई है। और जो कपड़ा मंत्री हैं इस समय केंद्र सरकार के, वो कौन है? वो है पीयूष गोयल। याद रखिएगा, पीयूष गोयल। इन्होंने अभी हाल ही में ये बताया है कि ये जो पार्क है ये टोटल दस राज्यों में से चुना जाएगा। दस राज्यों में से जो होंगे उनमें सबसे पहले पहल की जाएगी। अगला क्वेश्चन सातवां, किस राज्य सरकार ने भारत का पहला e fish market app fish वाले लॉन्च किया है? पंजाब, आसाम, तमिलनाडु या फिर झारखंड? तो इसका सही विकल्प बी है, यानी कि आसाम स्टेट ने अभी हाल ही में फिश वाले ऐप लॉन्च किया और इसे भारत का पहला ई फिश मार्केट ऐप कहा जा रहा है। और ये ऐप के माध्यम से खरीदारों और विक्रेताओं दोनों को मछली, जलीय कृषि उपकरण, दवा, मछली और उनके मछलियों के लिए जो फीड होता है और मछली के बीज, इनको ऑनलाइन एक ही प्लेटफॉर्म पर बेचने और खरीदने के लिए काफी ज्यादा मदद मिलेगी। अगला क्वेश्चन आ गया क्वेश्चन नंबर आठवां, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में किस राज्य में स्वामित्व योजना के तहत तीन हजार गांव और एक हजार एक लाख इकहत्तर हजार लाभार्थियों को ई संपत्ति कार्ड वितरित किए? मध्य हिमाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश या फिर राजस्थान? तो इसका जो सही विकल्प है वो है मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश में स्वामित्व नाम की ये योजना है जिसके तहत तीन हजार तीन हजार गांव के एक लाख इकहत्तर हजार जो लाभार्थी हैं उनको ई संपत्ति कार्ड वितरित किए गए। और इस योजना का जो लक्ष्य है वो देश के गांव में जो लोग रह रहे हैं उनको आवासीय जमीन का मालिकाना हक दिलाना है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नौ, भारतीय वायुसेना इंडियन एयरफोर्स डे जो दिवस है वो निम्नलिखित में से किस दिन मनाया जाता है? आठ अक्टूबर, दस जनवरी, बारह मार्च या फिर बीस मई। तो इसका सही विकल्प है वो है ए विकल्प, यानी कि आठ मार्च को हर वर्ष वायुसेना दिवस या फिर इंडियन एयरफोर्स डे के रूप में मनाया जाता है। ये दिवस आधिकारिक रूप से सार्वजनिक और सार्वजनिक रूप से राष्ट्रीय सुरक्षा के लिए किसी भी संगठन में भारतीय वायुसेना के महत्व के बारे में जागरूकता बढ़ाने के उद्देश्य से मनाया जाता है।
अगला क्वेश्चन आ गया, क्वेश्चन नंबर ये दसवां, और इस वीडियो का ये आखिरी प्रश्न है करंट अफेयर्स का। आरबीआई ने वित्तीय वर्ष 2022-23 में पहले तिमाही में रियल जीडीपी ग्रोथ कितने प्रतिशत रखने का अनुमान जताया है रहने का? 10.5 परसेंट, ट्वेल्व पॉइंट फोर परसेंट, सेवनटीन पॉइंट टू परसेंट या फिर थर्टीन पॉइंट सिक्स परसेंट। तो इसका जो सही विकल्प है वो है 17.2% ये अनुमान जताया है, जो कि वित्तीय वर्ष 2022-23 की पहली तिमाही में रियल जीडीपी ग्रोथ होने का अनुमान लगाया है। और ये बता दें आपको कि आरबीआई के जो गवर्नर हैं वो वर्तमान में शशिकांत दास हैं और उन्होंने इसके बारे में ये पूरा संकेत दिया है। तो ये थे टोटल 10 प्रश्न जो कि मैं आपके सामने लेके आया करंट अफेयर्स के। वीडियो कैसा लगा, प्रश्न कैसे लगे, आप मुझे कमेंट करके बताएं। साथ ही साथ वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। और मेरे इस तरीके के प्रश्न जो कि करंट अफेयर्स के मैं रेगुलर ला रहा हूँ, उसको देखने के लिए बने रहे मेरे चैनल के साथ में। मेरे स्टडी कॉन्सेप्ट चैनल को सब्सक्राइब कर लें ऑल नोटिफिकेशन के हाथ में। तो इसी के साथ मैं अपना ये वीडियो मैं यहीं समाप्त करता हूँ। जय हिंद, जय भारत।